अब बात करने वाले नापा रॉयल किंग्स वर्सेस मारखोर के बीच होने वाले आज के पहले ईसीएस टी मैच के बारे में। एक एक प्लेयर का पूरा पूरा एनालिसिस, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितना और बॉलिंग करके देने वाला है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन रिस्की प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपको इस मैच जीएल में पैसे कमाने में मदद करके दे पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम में जीत सकती है, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान देना है, जब मैं आपको वीडियो में एक टीम बना के दूंगा, ये एक हमारे एनालिसिस बेस के ग्यारह प्लेयर्स की टीम होगी। मान लो कि हमारे वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो या फिर लाइनअप आने का तो मुझसे कोई भी चेंज करना होगा, तो जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं आखिरी के पाँच मिनट में स्क्रीनशॉट के जरिए अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको आप हमारी जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसी के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से जाओगे तो सबसे वो पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल को पहले ही से इकहत्तर हज़ार करीब सब्सक्राइबर यानी कि लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है, आप भी ज्वाइन हो ना। आगे आने वाले मैचेस जैसे आईपीएल मैच हो गया, दस ओवर वाले लेवल के मैचेस हो गए, जो भी मैच मैं कवर कर रहा हूँ उसकी फाइनल टीम आपको अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में भेज दूंगा। और वहाँ पे ज्वाइन करने के लिए आपको करना कुछ भी नहीं है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, ये जो मैच है मुझे लगता है कहीं ना कहीं नापा रॉयल किंग्स की टीम को जीतने के चांसेस ज़्यादा है। नापा रॉयल किंग्स के प्लेयर्स को हम पूरा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करने वाले हैं। ये जो मैच होने वाला है ये आपको लिमासोल के स्टेडियम के ऊपर होने वाला है। यहाँ के एवरेज स्कोर आपको एक सौ इक्कीस रन करीब का है, यानी कि पूरी तरीके से हाई स्कोरिंग गेम होने वाला है। आपको बल्लेबाजों को फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करना है। सबसे पहले मैं आपको कहूँगा डब्लू अख्तर हो गया, सहरोन अहमद हो गया, ये सुलहरी हो गया, हरदीप सिंह हो गया, सैयद तनवीर हो गया, सरप्रीत सिंह हो गया, सारे के सारे ऑलराउंडर्स आपके लिए सबसे नंबर वन चॉइस रहने चाहिए। सबसे पहले वकास अख्तर जो कि बल्लेबाजी में भी ऐसा ओपनर आएगा मारखोर की टीम को से, प्लस आपको एक से दो ओवर बॉलिंग से भी पूरा करके देने वाला है, यानी कि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज़ पूरा पूरा करके देगा। तो फैंटेसी के अगर आप टीम बना रहे हो ऐसा कैवीसी आप इसको लेकर के चल सकते हो। सहरोन अहमद को लेकर के चलूंगा जो कि बल्लेबाजी में भी ऐसा ओपनर आएगा, हर बॉल पे छक्के और चौके मारने वाला प्लेयर है, सिर्फ बीस बॉल भी खेल गया आपको पचास या फिर सत्तर रन के बीच आराम से बना करके दे सकता है। कहीं अगर ये तीस बॉल खेल गया ना तो समझ जाना कि एक सौ बीस या फिर एक सौ बीस से भी ज़्यादा पॉइंट्स आपको दिला करके जाने वाला है। और आखिरी मैचेस में भले ही इसने बॉलिंग नहीं कर रखा है, लेकिन शुरू के हर मैच में ये बॉलिंग कर रहा था। यहाँ पे भी बॉलिंग किया हुआ, यहाँ पर भी किया हुआ, यहाँ पर भी इसने बॉलिंग कर रखा है। यहाँ पर इसको तीन विकेट मिले हुए हैं, यहाँ पे इसको दो विकेट मिले हुए हैं एमडॉक्स के खिलाफ, और यहाँ पे देख सकते हो निकोसिया टाइगर्स के खिलाफ इसको तीन विकेट मिले हुए हैं। तो काफ़ी बॉलिंग भी आपको करके दिया हुआ, कभी भी आपको बॉल से भी अच्छा करके दे सकता है। उसके अलावा उसके अलावा यहाँ से मैं हरदीप सिंह को लेकर के चलूंगा, जो कि नापा रॉयल किंग्स की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है। बल्लेबाजी में भी पांचवें नंबर पर आ जाएगा, प्लस आपको दो ओवर बॉलिंग से भी पूरा करके देने वाला है, यानी कि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज़ पूरा पूरा करके देगा। भले ही बल्लेबाजी में आखिरी के मैचेस में फ्लॉप हुआ है, लेकिन बॉलिंग से आखिरी के दो मैचेस में इसको चार ओवर बॉलिंग करके इसको चार विकेट भी मिले हुए हैं। उससे पहले यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर भी इसने बॉलिंग से काफ़ी अच्छा करके दिया हुआ है और शुरू के मैचेस में इसने कई बार बल्लेबाजी में भी आपको रस बना करके दिया हुआ है। तो प्लेयर काफ़ी शानदार है, हरदीप सिंह को मैं लेकर के चलने वाला हूँ। सैयद तनवीर, जो कि आपको बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज़ पूरा पूरा करके देने वाला है। ऐसा ऑलराउंडर खेलेगा कई बार। शुरू के मैचेस में जब सीजन शुरू हुआ था ये वाला, तो बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आया था, लेकिन आखिरी के मैचेस में देखा जा रहा है जहां पर इसका बल्लेबाजी क्रम फोर्थ नंबर पे कर दिया गया है, लेकिन हाँ बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करके दे रहा है। सरप्रीत सिंह को आपको तभी लेकर के चलना है जब आप दी इलेवन ऐप का खेल रहे हो या फिर अगर आप इलेवन चैलेंजर्स के फ्लैक्सी मोड के ऊपर खेल रहे हो, क्योंकि इलेवन चैलेंजर्स के फ्लैक्सी मोड और दी इलेवन ऐप को आप सेम जैसे कि छः ऑलराउंडर्स को ले सकते हो, सिर्फ एक बल्लेबाज को ले करके चल सकते हो, एक ही टीम के दस प्लेयर को भी लेकर के चल सकते हो, लेकिन दूसरे किसी ऐप के ऊपर ऐसा नहीं है। अगर ऐसा आप अगर आप दी इलेवन या फिर इलेवन चैलेंजर्स के फ्लैक्सी मोड के ऊपर खेल रहे हो तो छः के छः ऑलराउंडर्स को लेकर के चलना है, छः के छः काफ़ी ज़रूरी है। सरप्रीत सिंह भी आपको बल्लेबाजी में भी दो ओवर पे आएगा, प्लस आपको बॉलिंग से भी दो ओवर करेगा। ए सुलहरी दो ओवर बॉलिंग से पूरा करके देगा, बल्लेबाजी में सिक्स नौ पे आएगा। मेनली जो है बॉलर है, मेनली जो है बॉलर है। लेकिन अगर आप मान लो कि आप, आप किसी ऐसे ऐप को खेल रहे हो जहाँ पे चार ही आप ऑलराउंडर्स को लेकर के चल पा रहे हो, तो वहाँ पे जैसे कि इलेवन चैलेंजर्स हो गया, स्पोतेसी हो गया, कुबेरा ऐप के हो गया, तो आप वहाँ पे एक काम करना कि सरप्रीत सिंह को निकाल देना और ए सुलहरी और हरदीप सिंह में से किसी एक को ही लेकर के चलना है। दोनों के दोनों मेनली जो है बॉलर है। अगर आपको लगे कि नापा रॉयल किंग्स की टीम जीतने लिए हरदीप सिंह को रखना, आपको लग रहा है कि मारखोर की टीम जीतने लिए ए सुलहरी को रखना, जो भी टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी उसके बॉलर को फोकस करना। अगर मान लो पहले नापा रॉयल किंग्स की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो हरदीप सिंह के ऊपर ध्यान रख करके चलना, मारखोर की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो ये सुलहरी के ऊपर ध्यान रख करके चलना। तो ये दोनों में से मैं किसी एक को ही लेकर के चलने वाला हूँ। मैं आपको एक ही चीज़ कहूँ कि अगर आपको लग रहा है कि मतलब वन साइडेड मैच जीतने वाली नापा रॉयल किंग्स की टीम, आप हरदीप सिंह को लेकर के चल सकते हो। अभी मैंने इस तरीके के चार ऑलराउंडर्स को लिया हुआ, बाकी मेरा मन ये है कि इन दोनों में से मैं किसी एक को लूँगा जिसकी भी टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी। बॉलिंग ऑप्शन है टी हुसैन। एक ही प्रॉब्लम अगर मार मारखोर की टीम अगर पहले बॉलिंग कर रही होगी तो काफ़ी अच्छा प्लेयर है टी हुसैन, क्योंकि वहाँ पे दो ओवर पूरा बॉलिंग करेगा। लेकिन सेकंड इनिंग में बॉलिंग होगी तो आखिरी मैच में भी वही हुआ, इसको बॉलिंग ही नहीं मिल पाया, सिर्फ एक बॉल बॉलिंग करने का मौका मिला। उससे पहले में भी यही हुआ, एक और तीन बॉल बॉलिंग करने का मौका मिला, वो भी मैच पहले ही खत्म हो गया। तो यहाँ पर अच्छा करके आया, यहाँ फ्लॉप हुआ, यहाँ पर अच्छा करके आया हुआ, यहाँ फ्लॉप हुआ, यहाँ पर भी अच्छा किया हुआ निकोसिया फाइटर्स के खिलाफ, श्रीलंकन लॉयंस के खिलाफ भी अच्छा करके आया हुआ है। और पहले मैच में बॉलिंग मिला ही नहीं था श्रीलंकन लॉयंस के खिलाफ, जब नया नया मतलब पहला मैच खेलने आया था, लेकिन उसके बाद से हर मैच में बॉलिंग मिला, काफ़ी अच्छा करके भी आया हुआ है। मंजूर अली जो कि कई बार बल्लेबाजी में फोर फाइव नंबर पे आकर के रन मार के दे सकते हैं दस से बीस रन आराम से, लेकिन बल्ले आखिरी मैच में इसको प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया। अगर खेलेगा तो बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज़ से आपको अच्छा करके दे सकता है। बॉलिंग से भी आपको दो दो ओवर पूरा करके दे रहा है और हर मैच में ही अच्छे खासे बॉलिंग करके दे रहा है। तो अगर खेल रहा होगा मैं लेकर के ज़रूर चलूँगा, लेकिन अभी मैं रौफ जमन और आसिफ महमूद को लेकर के चल रहा हूँ। दोनों अपनी अपनी टीम के लिए दो दो ओवर को बॉलिंग करेंगे। रौफ जमन ने बहुत कम मैचेस खेला, पहले मैच में फ्लॉप हुआ, दूसरे मैच में इसको चार विकेट मिला हुआ है लिमासोल कोलेंडर्स के खिलाफ। उसके बाद यहाँ पे एवरेस्ट की टीम के खिलाफ इसने दो ओवर बॉलिंग किया, तीन विकेट मिल गए। और आखिरी मैच में भी आपने देखा अहमदाबाद के खिलाफ फ्लॉप हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि मौका नहीं मिला, दो ओवर पूरा बॉलिंग किया हुआ। यही वो रीज़न है कि मैं इसके वजह से लेकर के चलने ज़रूर वाला हूँ। अब मैं यहाँ पे करूँगा कि आपको दो प्लेयर्स को रिस्क लेकर के चलना है। पहला नाम है यहाँ से मंजूर अली, जिसको अगर प्लेइंग इलेवन में खेल रहा होगा तो आसिफ महमूद और टी हुसैन में से किसी एक के बदले लेकर के चलना जरूर है। अगर पहले बॉलिंग कर रही होगी तो टी हुसैन को लेकर के ज़रूर चलूंगा। अगर मारखोर की टीम पहले बॉलिंग कर रही है, सेकेंड इनिंग में बॉलिंग कर रही है, तो टी हुसैन को ना लेकर के आप एम अली को लेकर के चल सकते हो। उसके बाद यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन है जिशान अहमद, जो कि बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आएगा, लंबी लंबी पारियाँ खेलने के लिए जाना जाता है। अगर चल गया तो अपने दम का विन करा करके दे सकता है, लेकिन सामने काफ़ी अच्छी टीम में से एक है। प्लस आपको कई बार एक एक दो दो ओवर बॉलिंग भी करके दे सकता है। आखिरी मैच में भी एक ओवर बॉलिंग किया, लेकिन उससे पहले तीन मैचेस में एक भी ओवर नहीं किया हुआ है, लेकिन उससे पहले भी बॉलिंग किया हुआ अच्छा प्लेयर है, आपको इसको लेकर के ज़रूर चलना है। जसदीप सिंह जो कि नापा रॉयल किंग्स की टीम से कप्तानी कर रहा है, लेकिन देखोगे आखिरी मैच में भी बॉलिंग नहीं किया, उससे पहले में भी नहीं किया, उससे पहले में भी नहीं किया, लेकिन बीच के दो तीन मैचेस में इसने लाइन से बॉलिंग किया हुआ था और अब जो है फिर से बॉलिंग नहीं कर रहा है तो किसी काम का नहीं है। तो यही दोनों को मजबूरी में लेकर के चलना है। गंदीप सिंह कई बार बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आ रहा है, वहाँ पर रन भी बना रहा है, लेकिन अगर नीचे आएगा तो मजबूरी में लेकर के चलना है। जिसान अली कई बार बल्लेबाजी में तीसरे पर आ रहा है, लेकिन कई बार इसका बल्लेबाजी क्रम नीचे भी कर दिया जा रहा है। विकेट कीपिंग सेक्शन है सिर्फ एक ही अच्छा प्लेयर है एम इकराम। ए बकार बल्लेबाजी में पांचवें नंबर पे आके कई बार आपको 20-25 रन बना करके दे सकता है, एज अ विकेट कीपर भी खेल रहा है। बाकी मैं इसके बाद रिस्क लेकर के नहीं चलूंगा। एम इकराम बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आएगा, सिक्सर किंग प्लेयर है, लंबे लंबे छक्के मार के देता है, तो ऐसे प्लेयर को रिस्क लेना काफ़ी रिस्की रहेगा। बाकी यहाँ से कोई अच्छा प्लेयर नहीं है। ये हमारे लिए सारे एप्लीकेशंस के लिए टीम हो गया। वहीं अगर आप दी इलेवन या फिर इलेवन चैलेंजर्स के फ्लैक्सी मोड के ऊपर खेल रहे हो, एक काम करके चला कि गंदीप सिंह और यहाँ से जिसान अली दोनों को निकाल करके सुलेरी और सरप्रीत सिंह ये दोनों को लेकर के चल सकते हो। इस तरीके की टीम आप बना करके चल सकते हो, क्योंकि ये दोनों ने कोई बहुत बड़ा काम करके दिया नहीं है और ज़्यादातर मैचेस में फ्लॉप ही नजर आए हैं। तो अभी मैं सारे ऐपों की टीम बना करके दिखा रहा हूँ, जिसमें मैं कैप लेकर के चलूँगा। टीम।
यहाँ पर कैप लेकर के चल रहा हूँ सहरोन अहमद को, वीसी लेकर के चल रहा हूँ डब्लू अख्तर को। बाकी अगर आपके मन है तो सैयद तनवीर को लेकर के चल सकते हो ऐसा वीसी, या फिर ये कैप वीसी ऐसा इंटरचेंज करके चल सकते हो, जैसे कि W Akhtar as a cap और एस अहमद एज अ वीसी। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है। मान लो कि हमारे वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो या फिर लाइन अप आने का तो मुझे कोई भी चेस करना होगा तो जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो आप देख पा रहे होगे। इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए मैं अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जहां पे सत्तर हज़ार करीब लोग यानी कि सब्सक्राइबर पहले से फ्री में ज्वाइन है। आप भी ज्वाइन हो जाना, क्योंकि आगे आने वाले मैचेस को मैं यहीं पे कवर करूंगा। जहां पर ज्वाइन होना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि फ्री की चीज़ है, फ्री की चीज़ को मिस मत करना। आगे कोई भी मैच होगा, मान लो कि उसकी मैं वीडियो नहीं भी बना पाऊंगा तो उसकी भी फाइनल टीम अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में भेज दूंगा। तो ज्वाइन जरूर हो जाना, क्योंकि यहीं पे मैं अपनी फाइनल टीम्स भेजने वाला हूँ। जहाँ पर ज्वाइन होने के लिए आपको करना कुछ भी नहीं है। आप हमारी जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसी की वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाओगे, सबसे ऊपर आपको पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। ब्लू लिंक पर क्लिक करके आप सीधे सीधे ज्वाइन कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।